तो दोस्तों एक बार फिर आप सभी का UPSC prelims test series 2023 में स्वागत है। आज मध्यकालीन इतिहास है। मध्यकालीन इतिहास का टेस्ट नंबर फोर जो UPSC Prelims 2023 की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण सेक्शन कहीं ना कहीं है, क्योंकि हम जब यूपीएससी का एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें किसी भी सेक्शन को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। एक दो क्वेश्चन मिल जाए, एक दो क्वेश्चन ही बहुत हैं, तो ठीक है। तो इसके लिहाज से जो है ये भी सेक्शन अपने आप में इम्पॉर्टेंट है। जैसा कि आज इसमें पार्ट फोर है और पार्ट फोर में हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन से एट्टी करेंगे, उसके बाद पार्ट फाइव होगा, एट्टी क्वेश्चन से हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी। और आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन आपको और दे दें, फुल टेस्ट सीरीज चालू चालू हो गई है, फुल लेंथ की टेस्ट सीरीज, जिसमें पहला टेस्ट हो गया है और ये भी सेम प्रोसेस है, हिंदी और इंग्लिश के साथ ही होगा। हालांकि फर्स्ट वाले में हिंदी है, लेकिन उसके बाद जितने भी होगा तो एक तरफ हिंदी एक तरफ इंग्लिश, यानी बाइलिंगुअल लैंग्वेज का है, ठीक है। और अगर आपको classes पसंद आ रही हो तो चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन जो है आप ऑन कर सकते हैं ताकि नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए, क्योंकि classes तीन बजे अपडेट हो जाती हैं डेली शाम को, ठीक है। और जब तक पीटी खत्म हो खत्म नहीं हो जाता तब तक ये जो है टेस्ट आपका लगातार डेली चलता रहेगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 61 की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। 61 में देखें, तमिल राज्यों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही नहीं है। ऑप्शन एक, चोलों के विपरीत पांड्य कृषि के साथ साथ व्यापार से भी पर्याप्त राजस्व प्राप्त नहीं कर सके। ऑप्शन दो, मलिक काफूर का अभियान चोल शासन के दौरान शुरू हुआ था। ऑप्शन तीन, चोलों के अधीन ग्राम सभाओं ने शिक्षण संस्थानों के रख रखाव यानी एरियाम नामक एक कर एकत्र किया। आपको बताना है तमिल राज्यों के बारे में इन तीनों में से कौन सा कथन सही है। अगर ऑप्शन एक की बात करें तो जो पांड्य शासक थे वो कई सिंचाई के स्रोत विकसित किए, जिसके परिणामस्वरूप पांड्य काल के दौरान कृषि का विकास हुआ और इसके साथ व्यापारिक गतिविधियों का भी समुचित विकास हुआ। उन्होंने व्यापारियों को विभिन्न प्रकार के बंदरगाहों के बकाया व टोल से छूट प्राप्त की, ठीक है। कयाल एक बंदरगाह है, उनका प्रसिद्ध बंदरगाह था पांड्य शासकों का। तो कुल मिलाकर ऑप्शन एक जो है गलत है, यानी ऑप्शन एक जो है सही नहीं है, इसके हिसाब से सही है, ठीक है। अब बात करें ऑप्शन दो की, ऑप्शन दो भी गलत है, यानी दिल्ली सल्तनत के शासक अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सेनापति मलिक काफूर को दक्षिण राज्यों में भेजा। उसने पांड्य साम्राज्य पर आक्रमण किया और उसने मदुरै शहर को लूटा, मदुरै मंदिर को उजाड़ दिया तथा भारी मात्रा में धन लूटा, ठीक है।
तो इसमें जो मलिक का मलिक काफूर का अभियान ये पांड्य शासकों के दौरान शुरू हुआ, ये चोल शासन नहीं था। ठीक है, ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है ये भी गलत है। यानी चोलों ने सिंचाई सिस्टम में सुधार के कई उपाय किए। सिंचाई के कार्यों को आवधिक और मौसम रखरखाव और मरम्मत के लिए अनुरक्षित श्रमिक का उपयोग किया। चोलों के अधीन ग्राम सभाओं के एरियम नामक एक कर का एकत्र किया गया, जिसका उपयोग सिंचाई टैंकों की मरम्मत के लिए किया जाता था। ठीक है, तो इस प्रकार ऑप्शन तीन भी गलत है। यानी अगर बात करें तो इसमें ऑप्शन डी इसके हिसाब से सही होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू की बात करें, सिक्सटी टू में क्या पूछा है? इसमें पूछा है जो साउथर्न डायनेस्टी है यानी दक्षिणी राजवंशों की कला वास्तुकला के संदर्भ में आपको विचार करना कौन सा कथन जो है गलत है। ऑप्शन एक, कला और स्थापत्य की नागर शैली चोलों के अधीन अपनी पूर्णता तक पहुंची। ऑप्शन दो, मामल्लपुरम में पाए गए अखंड रथ और मंडप चेरों के उल्लेखनीय वास्तुकला है। ऑप्शन तीन, पांड्यन शासन की एक उल्लेखनीय विशेषता रॉक कट यानी पाषाण शिल्प वास्तुकला की अनुपस्थित है। तो आपको बताना है साउथर्न डायनेस्टी यानी दक्षिणी राजवंशों की कला वास्तुकला के संदर्भ में इन तीनों में से कौन कौन से ऑप्शन जो हैं गलत हैं। अगर बात करें ऑप्शन एक की, तो इसमें जो है ऑप्शन एक जो है गलत है। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करें तो ये जो क्यों गलत है, ये जो आ, कला स्थापत्य नागर शैली चोलों के नहीं बल्कि ये जो थे इसमें द्रविड़ शैली के उल्लेखनीय उदाहरण आपको मिलेंगे। ठीक है, ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी गलत है। मामल्लपुरम में पाए गए अखंड रथ और मंडप पल्लवों के उल्लेखनीय वास्तुकला के उदाहरण है, यानी चेरों से संबंधित नहीं बल्कि किससे संबंधित है, ठीक है, जो पल्लव थे उनसे संबंधित है, इसलिए ये भी गलत है। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन भी गलत है, यानी रॉक कट यानी पाषाण शिल्प वास्तुकला पांड्यन वास्तुकला का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। प्रारंभिक पांडवों द्वारा बनाए गए एक प्रमुख रॉक कट गुफा मंदिर पिल्लारी पट्टी और इसके अलावा तिरुचेंदूर, कन्याकुमारी और सीतवलंस में पाए जाते हैं। ठीक है, सीतनवसल। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें एक दो तीन तीनों जो है जो है गलत है। यानी अगर यहाँ होगा पांड्यन शासन में उल्लेखनीय विशेषता राक वास्तुकला की अनुपस्थित, यहाँ उपस्थित होता तो ये सही होता, यहाँ पर अनुपस्थित की बात कर रहा है इसलिए ये गलत है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री की बात कर लेते हैं। सिक्सटी थ्री में क्या पूछा है, प्राचीन इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन जो है सही है।
ऑप्शन एक, राजेंद्र प्रथम ने कालभ्रष्ट को पराजित किया और तुंडई मंडलम में पल्लव शासन को मजबूती से स्थापित किया। ऑप्शन दो, प्रसिद्ध किरातार्जुनीयम लिखने वाले महान कवि भारवी को पल्लवों का संरक्षण प्राप्त था। तो आपको बताना है इन दोनों में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन एक की बात करें तो सिंह विष्णु के सिंह विष्णु ने कालभ्रों को हराया तथा जो है तोंडई मंडलम में पल्लव शासन की नींव रखी और उन्होंने चोलों को भी हराकर पल्लव अधिकार क्षेत्र का विस्तार करते हुए कावेरी नदी तक पहुंच गया। तो इस प्रकार ऑप्शन एक सही। ऑप्शन एक सेकंड, तो इसमें राजेंद्र प्रथम की बात किया गया है, तो राजेंद्र प्रथम दिया गया है तो ये गलत होगा क्योंकि हमने बताया अभी इसे सिंह विष्णु ने हराया था, ठीक है। तो इस प्रकार ऑप्शन एक गलत होगा। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो सही है, यानी सिंह विष्णु भारवी के संरक्षक थे। भारवी एक महान संस्कृत कवि थे। उन्होंने महान शास्त्रीय सांस्कृतिक महाकाव्यों में से एक को लिखा था, जिसे महाकाव्य या महान कविता अर्थात किरातार्जुनीयम किरातार्जुनीयम के रूप में जाना जाता है। यह अर्जुन और शिव के बीच का संवाद है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन दो सही होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर की बात कर लेते हैं। इसमें क्या पूछा है, चोल वंश की कला और संस्कृत के संदर्भ निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन एक, मंदिर निर्माण की द्रविड़ शैली अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई थी तथा गांवों में मंदिर जीवन के महत्वपूर्ण केंद्र बन गए थे। ऑप्शन दो, नौवीं शताब्दी के मध्य चोलों द्वारा कांस्य की ढलाई के उपयोग की मूर्तिकला का निर्माण शुरू हुआ था। ऑप्शन तीन, शिव अपने निवास स्थल कैलाश में नटराज के रूप में चोल चित्र चोल चित्रों के बेहतरीन उदाहरणों में से एक है। तो आपको बताना है चोल शासनकाल की कला और संस्कृत के बारे में आपको विचार करना है कौन सा कथन इन तीनों में से सही है। अगर ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक बिल्कुल सही, यानी चोल शासनकाल में मंदिर निर्माण में द्रविड़ शैली अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई थी और गांव में मंदिरों का जो है, गांव में मंदिर जो है केंद्र बन गए थे, उनके जीवन के महत्वपूर्ण केंद्र बन गए थे, यानी ग्रामवासियों के। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही है, यानी चोल युग नौवीं शताब्दी के मध्य चोलों द्वारा कांसे की ढलाई का उपयोग मूर्तिकला का निर्माण शुरू हुआ और जिसके कारण ये काफ़ी चर्चित भी रहा। और ये तीन प्रकार की मुख्य तीन प्रकार के जो है मूर्तिकला होती थी। और इस प्रकार ऑप्शन तीन की बात करेंगे, ऑप्शन तीन भी सही है, यानी राजराजेश्वर मंदिर के मध्य राजराजेश्वर मंदिर के दृश्य कैलाश के उनके निवास स्थान में नटराज एवं त्रिपुरा नाटक के रूप में शिव का प्रतिनिधित्व करते हैं और उन्हें दीवारों पर बड़ी जबरदस्त रचनाओं के रूप में चित्रित किया गया है। चोल जो थे भित्ति चित्र विजयालय चोलेश्वर मंदिर की दीवारों पर पाए जाते हैं, जहां महाकाल देवी और शिव की चित्रित आकृतियां अभी भी दिखाई देती हैं। तो इस प्रकार इसमें एक दो तीन तीनों सही है।
क्वेश्चन नंबर 65 की बात करते हैं। 65 में क्या पूछा है, चोलों की जो टैक्सेशन सिस्टम था यानी कराधान प्रणाली के संदर्भ में आपको बताना है कौन सा कथन सही। ऑप्शन एक, भू राजस्व विभाग द्वारा सर्वेक्षणों की सहायता से वैज्ञानिक कर वैज्ञानिक कर निर्धारण किया जाता था। ऑप्शन दो, केंद्रीय करों स्थानीय उपकरों के बीच विस्तृत अंतर था। ऑप्शन तीन, भूमि करों को भूमि से संबंधित कई अन्य करों के साथ मानकीकृत किया गया था यानी स्टैंडर्डाइज किया गया था। ऑप्शन फोर, कर के संग्रह के स्थानीय रूपों की व्यापकता और एवं स्थानीय तरीकों में इस तरह की पुनर्निवेश था। तो आप बताना है कि इसमें चोलों की जो टैक्सेशन सिस्टम था इन चारों में से कौन सा कथन जो है सही है। पुनर्निवेश का मतलब क्या होता है, री इन्वेस्टमेंट। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन एक की बात करेंगे, ऑप्शन एक जो है सही है, यानी चोल काल के दौरान जो है एक निश्चित भू राजस्व विभाग जिसे पूर्ववारी तिनकलम कहा जाता था, एक सुव्यवस्थित कर निर्धारण और कर संग्राहक तंत्र तथा भूमि अधिकारों सर्वेक्षणों की नई प्रविष्टियां जिसे परिवोट्टगम को रखने की एक सुव्यवस्थित रिकॉर्ड था। ऑप्शन एक सही, ऑप्शन दो भी सही है, यानी केंद्रीय करों स्थानीय उपकरों के बीच विस्तृत अंतर था। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन भी सही है, ठीक है। भूमि करों को भूमि संबंधित अन्य करों के साथ मानकीकृत किया गया यानी स्टैंडर्डाइज किया गया था। ऑप्शन चार की बात करें तो ऑप्शन चार भी सही है, यानी करों के केंद्रीय संग्रह और उसी के पुनर्वितरण यानी पुनर्वितरण से बचने के लिए स्थानीय रूप से संग्रह का प्रावधान था। क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था में इस तरह के राजस्व का री इन्वेस्टमेंट किया गया था। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन डी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 66 की बात कर लेते हैं। इसमें शासक दिया गया है और उनके योगदान के बारे में बात किया गया है, यानी कंट्रीब्यूशन के बारे में बात किया गया है किंग के। सिंह विष्णु, महेंद्र वर्मन प्रथम, ठीक है, नरसिंह वर्मन प्रथम, और इसके अलावा नरसिंह वर्मन द्वितीय और नंदी वर्मन द्वितीय। तो आपको बताना है कि A B C D E में इन शासकों का संबंध किससे है, ठीक है। तो अगर बात करें सिंह विष्णु का, तो सिंह विष्णु का सिंह विष्णु को पहला महत्वपूर्ण पल्लव शासक माना जाता है तथा वैष्णववाद के ये अनुयायी थे, यानी एक का संबंध किससे है, ए से है। तो देखिए इसमें इन ऑप्शनों में ए का संबंध इसमें डी है, इसमें डी है, तो इसको एलिमिनेट कर दीजिए, बचा कौन सा, ए और बी। अब महेंद्र वर्मन प्रथम की बात कर लेते हैं। फर्स्ट, महेंद्र वर्मन प्रथम के शासनकाल में चालुक्यों और पल्लवों के बीच निरंतर संघर्ष शुरू हुआ था।
और लेकिन पुलकेशन द्वितीय द्वारा बादामी के चालुक्य शासकों को सबसे महान माना जाता था। पल्लव साम्राज्य के खिलाफ उनका पहला अभियान जो उस समय महेंद्र वर्मन प्रथम द्वारा शासित था, एक पूर्ण सफलता थी, जिसे उन्होंने पल्लव साम्राज्य के उत्तरी भाग पर अधिग्रहण कर लिया था। ठीक है, तो इसमें कुल मिलाकर अगर देखेंगे तो महेंद्र वर्मन प्रथम का संबंध देखेंगे तो चालुक्य वंश के पुलकेशन द्वितीय द्वारा पराजित किया गया था। ठीक है, ऑप्शन तीन की बात करें, नरसिंह वर्मन प्रथम पल्लव शासकों को सबसे महान जो है क्या थे, शासक थे। उन्होंने पुलकेशन द्वितीय को दूसरे आक्रमण से कुचलने, उनकी हत्या करने, चालुक्य राजधानी वातापी पर अधिग्रहण करने, इस तरह वातापी कोंडा यानी वातापी को विजेता की उपाधि धारण करने का श्रेय दिया जाता है। तो वातापी कोंडा किसे कहा जाता है? जो है नरसिंह वर्मन द्वितीय को, सॉरी प्रथम को। तो इस प्रकार तीसरे का मिलान किससे होगा? डी से। अब बचा कौन सा? नरसिंह वर्मन द्वितीय। तो नरसिंह वर्मन द्वितीय जो होगा वो उनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। नरसिंह वर्मन द्वितीय को राजा सिंह के नाम से भी जाना जाता था। उनका शासन शांति और समृद्ध साहित्यिक गतिविधियों और बड़े और सुंदर मंदिरों के निर्माण से चिन्हित किया जाता है। तो कुल मिलाकर महाबलीपुरम के तटीय मंदिरों का निर्माण नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा किया गया। और नंदी वर्मन द्वितीय तो कौन सा बचा? ऑप्शन ई बचा, कांचीपुरम के वैकुंठ पेरुमल से संबंधित है। इस प्रकार देखेंगे इसमें ऑप्शन ए जो है सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 67 की बात कर लेते हैं। पल्लव पल्लवों के शासनकाल के दौरान साहित्य के विकास के संदर्भ निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? किरात किरात अर्जुनियम और दास कुमार चरित्रम पल्लवों के शासन के दौरान संकलित प्रसिद्ध साहित्यिक कृतियां हैं। ऑप्शन दो, महेंद्र वर्मन प्रथम ठीड लेखन शैली के लिए प्रसिद्ध थे। ऑप्शन तीन, पट्टा कला पट्टकल संस्कृत सीखने के लिए एक प्रसिद्ध स्थल माना जाता है। तो आपको बताना है 67 में पल्लव शासन काल के दौरान साहित्यिक विकास के संदर्भ में आपको संदर्भ में कौन सा कथन सही है। 67 ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक जो है सही है, यानी भारवी और दांडी दोनों संस्कृत भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार थे और क्रमशः उनके भारवी द्वारा किरातार्जुनीयम और दांडी द्वारा जो है दास कुमार चरित्र के लेखक थे। पल्लव दरबार में रहते थे। पल्लव काल के दौरान अन्य साहित्य कृतियां भी वारामिहिर की वैज्ञानिक कृतियां तथा प्रसिद्ध कालिदास की कविताएं थी। और ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही, यानी महेंद्र वर्मन प्रथम ने जो है अपने व्यंग रचना कार्यों को प्रसिद्ध थे। ठीक है, ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है गलत है, यानी पल्लव साम्राज्य की राजधानी कांची संस्कृत शिक्षा का महान केंद्र था, और जबकि जो पट पट्टाडकल शहर जो है चालुक्यों के शासनकाल के दौरान अपने मंदिरों और वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध था। तो इस प्रकार ये पल्लव से संबंधित नहीं है, तो इसमें एक और दो जो है सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट की बात कर लेते हैं। सिक्सटी एट में क्या है, चालुक्य शासन, चालुक्यों के प्रशासन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही। ऑप्शन एक, चालुक्यों के अधीन केंद्र सरकार ने ग्राम प्रशासन को बिना किसी स्वायत्तता के ग्राम प्रशासन पर पितृसत्तात्मक नियंत्रण बनाए रखा। ऑप्शन दो, चालुक्यों के पास बड़ी समुद्री शक्ति वाली एक छोटी सेना थी। तो आपको बताना इन दोनों में से कौन सा कथन सही है। अगर बात करें ऑप्शन एक की, तो ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही है, यानी बादामी के चालुक्यों के अधीन केंद्र सरकार ने ग्राम पंचायत ग्राम प्रशासन पर पितृसत्तात्मक नियंत्रण का प्रयोग किया, जो उस समय दक्षिण भारत के प्रशासनिक अभ्यास के विपरीत था। पल्लवों और चोलों के विपरीत चालुक्य शासकों ने ग्राम प्रशासन को बहुत अधिक स्वायत्तता नहीं दी थी। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही है, यानी चालुक्यों के पास बड़ी समुद्री शक्ति वाली एक छोटी सेना थी। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन सी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की बात करते हैं। सिक्सटी नाइन में लिस्ट फर्स्ट लिस्ट टू दिया गया है चालुक्य काल के राजाओं और उनकी उपलब्धियों के बारे में, यानी पुलकेशन प्रथम, कीर्तिवर्मन प्रथम, विक्रमादित्य प्रथम, विक्रमादित्य द्वितीय, कीर्तिवर्मन प्रथम। आपको बताना है चालुक्य जो काल के ये शासक थे, इन राजाओं की उपलब्धियों के बारे में आपको मिलान करना है। तो इसमें देखेंगे पुलकेशन प्रथम, पुलकेशन प्रथम जो है चालुक्य वंश के संस्थापक थे, ठीक है, यानी इनका संबंध किससे है, ऑप्शन बी से। तो देखिए जहां जहां बी हो उसको सही होगा, इसमें सी में नहीं है, डी में नहीं है। अब बात करें कीर्तिवर्मन प्रथम, तो कीर्तिवर्मन प्रथम पुलकेशन प्रथम का पुत्र था और जिसने बनवासी के कदम्बों और बस्तर के नाल शासकों के खिलाफ युद्धों द्वारा राज्य का विस्तार किया था। तो इस प्रकार देखेंगे दो का संबंध किससे होगा, डी से। अब इसमें देखिए दो का संबंध सी से है और दो का संबंध डी से है, ए का संबंध बी से है, तो इसमें देखिए दो एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि दो का संबंध डी से है, तो इसमें ऑप्शन ए जो है सही होगा। अब बात करते हैं निम्नलिखित में कौन सा मंदिर चालुक्यों में से संबंधित है। ऑप्शन ए मेघाल मेलागिट्टी शिवालय, हुसील हुस हुसीमुली गुड़ी, मेगुती लादखा, पापनाथ, विरूपाक्ष, अनंतेश्वर अनंतेश्वर। आपको बताना है इसमें कौन सा संबंध इन पाँच छः सातों में से कौन सा जो है मंदिर चालुक्यों से संबंधित है, सातों मंदिरों में से। तो इसमें देखेंगे जो अनंतेश्वर है, एक सेकंड, अनंतेश्वर जो है वो जो है गुंटूर जिला में आपको मिल जाएगा और पल्लवों के मंदिर वास्तुकला के महेंद्र समूह का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, इसमें चालुक्यों संबंधित पूछा है, जबकि इसका संबंध किससे है? पल्लवों द्वारा बनाए गए मंदिरों के समूह से है। तो इस प्रकार सात जहां होगा उसको एलिमिनेट कर दीजिए, बचा क्या? बचा ए। तो ए इसमें सही हो, यानी एक दो तीन चार पाँच छः चालुक्य से संबंधित है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 71 की। चालुक्य साम्राज्य के संदर्भ निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही? ऑप्शन एक, चालुक्य प्रशासन पल्लवों और चोलों के विपरीत अत्यधिक विकेंद्रीकृत था। ऑप्शन दो, अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान कुछ चालुक्य शासकों द्वारा किया गया था। ऑप्शन तीन, ऐहोल शिलालेख चालुक्य साम्राज्य से संबंधित है। ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक गलत है, यानी चालुक्य जो थे वो सरकार का एक राजशाही रूप भी अपनाया था। चालुक्य प्रशासन में पल्लवों और चोलों के विपरीत अत्यधिक केंद्रीकृत था, विकेंद्रीकृत नहीं था। तो इस प्रकार ऑप्शन एक गलत हो जाएगा, तो यानी ऑप्शन एक जहां जहां हो एलिमिनेट कर दीजिए, यानी इसमें ऑप्शन बी जो है सही हो जाएगा। चालुक्यों ने वैदिक संस्कारों और कर्मकांडों के सम्मान का महत्व दिया और इस वंश के संस्थापक पुलकेशन प्रथम ने अश्वमेध यज्ञ भी किया था। ऐहोल शिलालेख चालुक्य साम्राज्य से संबंधित है। ठीक है, कवि और राजा पुलकेशन द्वितीय के सलाहकार रविकीर्त द्वारा लिखित ऐहोल शिलालेख, यह शिलालेख भारत में कर्नाटक राज्य में ऐहोल नामक स्थान पर स्थित है और इस शिलालेख में मेगुती जैन मंदिर का निर्माण चालुक्य परिवार राजा पुलकेशन द्वितीय के शाही संरक्षक के समर्थन का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो इस प्रकार इसमें देखेंगे एलिमिनेशन मेथड से आप करेंगे तो क्वेश्चन आपको जल्दी सॉल्व हो जाएगा, अगर उसमें उस हिसाब से आंसर दिया गया है तो। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 72 की। चोल राजाओं चोल राजाओं द्वारा दिए गए भूमि उपहार के संदर्भ निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन एक, वेल्लन वागई का तात्पर्य ब्राह्मणों को दिए गए भूमि के अनुदान से। ऑप्शन दो, तिरुना मट्टुक्कनी गैर ब्राह्मण किसान मालिकों के लिए एक दी गई भूमि है। ऑप्शन तीन, पलिच्छदम जैन संस्थाओं का जैन संस्थाओं को दान की गई भूमि थी। आपको बताना चोल राजाओं द्वारा दिए गए भूमि उपहारों में तीनों में से कौन सा ऑप्शन सही नहीं है। तो वेल्लन वैगई गैर ब्राह्मणवादी किसानों को भूमि को संदर्भित करता है, तो जब ये गैर ब्राह्मणवादी किसानों को संदर्भित करता है तो ये इस प्रकार ये गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें देखिए एक जहां होगा वो सही होगा, तो ए में एक है, बी में एक है, सी में एक नहीं, इसको एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात कर लेते हैं। तो तृणो मट्टुकोनी जिसे देवदान भी कहा जाता है, मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि से संबंधित है, तो ये भी सही नहीं है। तो दो जहां होगा वो ऑप्शन सही होगा इसके हिसाब से। तो देखिए इसमें ऑप्शन एक में दो नहीं है, इसको एलिमिनेट कर दीजिए। बचा बी और सी, तो एक ही ऑप्शन बचा ही है, यानी जो है ये जो है सही है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन बी जो है सही होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 73 की। तो प्राचीन नाम दिए गए हैं, बारहवीं ईस्वी के आसपास भारत के शहरों और वर्तमान नाम दिए गए हैं। आपको बताना है, कूट का प्रयोग करके करेक्ट आंसर चूज करना है। शाकंभरी, अजय मेरू, मनखेत, कान्यकुब्ज, कुब्ज, कल्याणी, तो आपको इसमें जो है सुमेलित करना है। शाकंभरी के चाहमान, जिन्हें सांभर के चौहान के रूप में भी जाना जाता है, एक राजवंश था जिसे छठवीं से बारहवीं शताब्दी की अवधि के दौरान राजस्थान के वर्तमान भागों में शासन किया था। तो इस प्रकार देखेंगे एक का संबंध जो है सांभर लेक टाउन राजस्थान से। इसके अलावा अजयमेर, इसका संबंध देखेंगे तो अजयमेर की स्थापना एक चाहमान शासक अजय राज द्वा-, प्रथम द्वारा की गई थी। बारहवीं शताब्दी तक शासक अजय राज प्रथम की राजधानी थी। यह वर्तमान में अजमेर और अरावली पहाड़ियों से घिरा हुआ है। तो इसका संबंध बी से है, यानी देखिए ए का संबंध ए से, बी का संबंध बी से कहाँ कहाँ है। एक तो बी ए में है, एक तो बी में है, और ना तो सी में है ना तो डी में। इसको एलिमिनेट कर दीजिए, यानी ऑप्शन तीन देखते हैं, उसके बाद क्लियर हो जाएगा। मनखेत वर्तमान में मालखेल कर्नाटक में है, जो हैदराबाद के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित है। यह शहर की स्थापना नौवीं शताब्दी में राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष प्रथम द्वारा की गई थी। तो इस प्रकार इस तीन का संबंध सी से है। अब देखिए बी में तीन का संबंध देखिए डी से है, तो इसको एलिमिनेट कर दीजिए, ऑप्शन ए जो है सही है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 74 की। गजनवी के संदर्भ में शिकन शब्द का अर्थ है। ऑप्शन ए इस्लाम की रक्षा के लिए मूर्तियों को नष्ट करने वाले। ऑप्शन बी एक साम्राज्य जैसे सीरिया, ईरान, ट्रांस ऑक्सियान शामिल थे। ऑप्शन सी मध्य एशिया आदिवासी तुर्की आक्रमणकारी। ऑप्शन डी सुल्तान द्वारा बनाए गए नियम और कानून। तो गजनवी के संदर्भ में सिकन शब्द का अर्थ आपको बताना है।
तो सिकन शब्द का अर्थ होता है महमूद गजनवी के संबंध में इस्लाम की रक्षा के लिए मूर्तियों को नष्ट करने वाला, उसे क्या कहते हैं? सिकन कहते हैं। तो महमूद जो था वो अल्पतगीन का पुत्र था। उसने मध्य एशियाई तुर्कों आदिवासी आक्रमणकारियों के खिलाफ मजबूत रक्षा का आयोजन किया था। भारत में उनके छापे का उद्देश्य अनेक मध्य एशिया के अभियानों को वित्त पोषित करने के लिए समृद्ध मंदिरों शहरों को लूटना था। महमूद स्वयं को इस्लाम की रक्षा करने के लिए एक महान लेकिन सिकन या मूर्तियों को नष्ट करने वाले के रूप में दर्शाया गया है। क्वेश्चन नंबर 75 की बात कर लेते हैं। महमूद गजनी के बार बार भारत आक्रमण करने के संदर्भ निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, भारत में उनके पहले आक्रमण को लमघन यानी अफगानी अफगानिस्तान के किलों पर कब्जा करने के रूप में चिन्हित किया गया था, जो बाद में उनके बाद के आक्रमण को सौराष्ट्र तक फैलाया था। ऑप्शन दो, महमूद के भारतीय अभियान शुष्क मौसम के दौरान शुरू हुए, मानसून से पहले समाप्त हो गए थे। ऑप्शन तीन, भारत में प्रवेश करते समय सबसे पहले हिंदूशाही शासकों ने गजनवी को प्रतिरोध किया। ऑप्शन फोर, उन्होंने भारत को लूटने के रास्ते में आने वाले मुस्लिम शासकों के साथ युद्ध विराम की नीति लागू की। ऑप्शन एक की बात करें तो महमूद, भारत पर महमूद गजनवी का आक्रमण 1000 ईसा पूर्व में शुरू हुआ, यानी ईस्वी से शुरू हुआ, और जब उसने आधुनिक जो है जलालाबाद अफगानिस्तान का एक शहर है के पास कुछ किलों पर कब्जा कर लिया। इसके अलावा लघ लमघन प्रसिद्ध अब अरेमिक शिलालेख भी है। यह 260 ईसा पूर्व के आसपास भारतीय सम्राट अशोक द्वारा अरेमिक भाषा में लिखे गए प्राकृतिक चट्टान के एक स्लैब पर एक शिलालेख है और अक्सर अशोक के छोटे शिलालेखों में से एक के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो ऑप्शन एक की बात करें, ऑप्शन एक बिल्कुल सही है, ठीक है। इसमें देखिए ऑप्शन सी में एक नहीं, इसको एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही है, यानी महमूद गजनी अभियान शुष्क मौसम में शुरू हो, शुष्क मौसम के दौरान शुरू हुआ और मानसून से पहले समाप्त हो गया। यह हमेशा उसका जो है तरीका था लूटपाट करने का। ऑप्शन तीन की बात करें तो ऑप्शन बी को भी एलिमिनेट कर दीजिए क्योंकि इसमें दो है ही नहीं। ऑप्शन तीन की बात करें तो ऑप्शन तीन भी सही है, यानी हिंदुकुश पहाड़ों के आसपास के क्षेत्र पर शासन करने वाले हिंदू हिंदुशाही राजवंश सबसे पहले गजनियों के साथ संघर्ष में आए थे, ठीक है। ऑप्शन फोर की बात करें तो ऑप्शन फोर गलत है, यानी महमूद ने भारत को लूटने के अपने रास्ते पर आए अधिकांश भारतीय राज्यों को हराया। उन्होंने मुल्तान के मुस्लिमों शासक के साथ वही व्यवहार करने में संकोच नहीं किया जिसके क्षेत्र जिसके क्षेत्र ने महमूद के मार्ग को अवरुद्ध किया, यानी सबके साथ एक व्यवहार। तो इस प्रकार एक दो तीन सही है।
तो एक दो तीन ऑप्शन ए में है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स की बात कर लेते हैं। इसमें भी पूछा है महमूद गजनवी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है। ऑप्शन एक, वह अपनी लूट, डकैती और विधर्मियों और काफिरों की हत्या के लिए अपने प्रसिद्ध के कारण जो है सांस्कृतिक राजनीति के प्रतीकात्मक बन गया था। ऑप्शन दो, उनकी कट्टरता गैर मुसलमानों तक ही सीमित नहीं थी, उसने मुस्लिम विधर्मियों पर अपनी समान क्रूरता से हमला किया। ऑप्शन तीन, महमूद विद्वानों के प्रति उदार था और उन्हें उपहार और धन प्रदान करता था। ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही है, यानी प्रतीकात्मक बन गया था, ठीक है, राजनीतिक। ऑप्शन दो की बात करेंगे, ऑप्शन दो भी सही है। जैसा अभी मैंने बताया, मुल्तान के राज्य पर दो बार हमला किया और यह दाऊद नामक एक मुस्लिम शासक द्वारा शासित था, जो एक इस्लामी, जो एक इस्माइली था। मुल्तान पर इस बात, इसके बाद हमले में उसने कई स्थानीय मुसलमानों को मार डाला, क्योंकि वह रूढ़िवादी इस्लाम में लौटने वाला अपना वादा पूरा नहीं किया था, इसी कारण उसे जो है मार डाला गया था। तो इससे स्पष्ट होता है कि वो सभी के साथ समान जो है क्रूरता से साथ हमला करता था। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है गलत है। महमूद केवल उन कवियों के प्रति अत्यंत उदार थे जिन्होंने उन पर रचना की थी, उन्होंने अन्य विद्वानों पुरुषों की सराहना नहीं की। उदाहरण के लिए फिरदौसी को उनके काम यानी शाहनामा के लिए पर्याप्त रूप से भुगतान नहीं किया गया था और अल बरूनी को 1017 में ख्वारज़म शाह के पतन के बाद बंदी बना लिया गया था। इससे स्पष्ट होता है कि सबके प्रति जो है उदार नहीं थे। इसमें एक और दो जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 77 की बात कर लेते हैं। निम्नलिखित में से किस कारक के कारण महमूद गजनी भारत पर कई बार आक्रमण किया? ऑप्शन एक, प्रतिरोध प्रदान करने के लिए उत्तर भारत के किसी भी दुर्जेय साम्राज्य का अभाव, यानी absence of any formidable kingdom in the north India to provided resistance. Option दो, महमूद की लूटपाट की गतिविधियां सुदूर दक्षिण तक नहीं पहुंची, केवल उत्तर और उत्तर पश्चिमी भारत के कुछ हिस्सों तक सीमित रही। कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक की बात करें, ऑप्शन एक सही है, यानी महमूद की आश्चर्यजनक सैन्य सफलता पूरी तरह से उसके कौशल सेना और वीरता के कारण नहीं थी। ग्यारहवीं शताब्दी की बात है, उसकी शुरुआत के दौरान एक आक्रमणकारी के लिए राजनीतिक स्थिति बहुत परिपक्व थी। उत्तर और मध्य और पूर्वी शासक के बीच सत्ता संघर्ष के परिणाम स्वरूप वे सभी कमजोर हो चुके थे। इसने गुर्जर प्रतिहारों के जीवन शक्ति और सैन्य शक्ति को समाप्त कर दिया था। उत्तरी भारत ने अन्य आक्रमणकारी से उत्तर में उत्तरी मैदान में रक्षा करने की उनकी जगह लेने के लिए ग्यारहवीं शताब्दी की शुरुआत में कोई जो है दुर्जेय शक्ति पैदा नहीं हुई थी। ठीक है, इससे उसकी बार बार जो है वो आक्रमण करने में, क्योंकि कोई प्रतिरोध ही नहीं था। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही है। भारत में उस समय सबसे, भारत का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली राजवंश चोल था, लेकिन वे भारत के दक्षिणी हिस्से में इतने गहरे थे कि उन्होंने शायद ही इस पर ध्यान दिया और एक खतरे के रूप में महमूद गजनी की घुसपैठ पर विचार नहीं किया। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन सी जो है सही है। क्वेश्चन नंबर 78 की बात करें, इसमें मध्यकालीन इतिहास, भारतीय इतिहास के संदर्भ में खोखर शब्द का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए एक विजित भूमि के लिए भू राजस्व नीतियाँ, ऑप्शन बी भारतीय शासकों के लिए छापामार छापामारी के बाद लूटा गया माल, ऑप्शन सी आधुनिक पंजाब के पास क्षेत्र में रहने वाली एक विशेष जनजाति, ऑप्शन डी गजनवी द्वारा लाया गया विदेशी साहित्य का एक प्रकार। तो आपको बताना है मध्यकालीन इतिहास के संदर्भ में खोखर शब्द का क्या अर्थ है। तो 1205 में भारत में प्रवेश करते समय गोरी, मोहम्मद गोरी को पंजाब के क्षेत्र की खोखर जनजाति के कई बड़े प्रतिरोध का सामना करना पड़ा, लेकिन उसने जो है उन्हें मार उन्हें हरा दिया। तो इस प्रकार जो है इसमें देखेंगे आधुनिक पंजाब के पास क्षेत्र में रहने वाली एक विशेष जनजाति। 79 की बात कर लेते हैं। इसमें पूछा है दिल्ली सल्तनत के संबंध निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन एक, मोहम्मद गोरी के मृत्यु के परिणामस्वरूप दिल्ली सल्तनत का निर्माण हुआ था। ऑप्शन दो, दिल्ली सल्तनत पर तुर्की मूल के पांच राजवंशों का शासन था। ऑप्शन एक की बात करें, दिल्ली सल्तनत की उत्पत्ति मोहम्मद गोरी की जीत से हुई थी। उन्होंने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में पृथ्वीराज चौहान को हराया। इस प्रकार उत्तर भारत पर एक मजबूत नियंत्रण स्थापित किया। 1206 में मोहम्मद गोरी की मृत्यु हुई तो, तो उनके भरोसेमंद वंश कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली में एक स्वतंत्र राजवंश की स्थापना की घोषणा की, जो एक मामूलक मामलुक वंश के रूप में जाना जाता है। तो इस प्रकार सामूहिक रूप से दिल्ली सल्तनत के रूप में भी इसे जाना जाता है, इन सब घटनाक्रमों को मिलाकर। ऑप्शन एक जो है सही है। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो भी सही है, यानी अगर बात करें जो पांच राजवंशों के शासन की बात कर रहा है तुर्की मूल के, तो उसमें देखेंगे तो दिल्ली सल्तनत में स्थित जो है सल्तनत के पांच अल्पकालिक राजवंश शामिल थे। पहले तीन जो थे मामलुक, खिलजी, तुगलक तुर्की मूल के थे। चौथा सैयद वंश मुल्तान का था, अंतिम लोधी वंश जो था वो अफगान मूल का था। तो इसमें देखिए, इसमें पूछा कौन सा ऑप्शन जो है गलत है।
तो इसमें जो है ऑप्शन बी जो है गलत है। ठीक है, क्यों गलत है अभी मैंने बताया, जो तुर्की मूल के थे मामले खिलजी तुगलक थे और चौथा सैयद वंश था जो मुल्तान से संबंधित। तो कुल मिलाकर इसमें ऑप्शन बी जो है वो सही है। क्वेश्चन नंबर 80 की बात कर लेते हैं। इसमें पूछा दिल्ली सल्तनत के संदर्भ में गयासुद्दीन बलबन के बारे में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, उन्होंने चालीसा या चालीस रईसों के समूह के परिस परिसमापन की नीति के निर्धारित की। ऑप्शन दो, उसके शासन काल में न्याय प्रशासन के मामले में समान समानता की नीति अपनाई गई। ऑप्शन तीन, बलबन ने अपने साम्राज्य के विस्तार करने के लिए दिल्ली के बाहर लगातार विजय प्राप्त की। सही उत्तर आपको बताना गयासुद्दीन बलबन के संबंध में। तो इसमें अगर ऑप्शन एक की बात करें, ऑप्शन एक सही है क्योंकि वह किसी के साथ सत्ता साझा करने के लिए तैयार नहीं था, यहाँ तक कि अपने परिवार के सदस्यों के साथ भी नहीं। उसने इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए अपने चचेरे भाई शेर खान को भी को ही जहर दे दिया। बलबन अंततः जो है अगर बात करें तो वह उलेमाओं को सम्मान करते थे, लेकिन उन्हें राज्यों के मामले में हस्तक्षेप नहीं करने देते थे। तो इस प्रकार कुल मिलाकर इसमें ऑप्शन ए की बात करें तो ऑप्शन एक जो है सही है। ठीक है, यानी जैसे चालीस रईसों की बात की उनको समूह का, तो इन्हें क्या कहा जाता है, चहलगनी की शक्ति को खत्म करने के लिए और राजशाही शक्ति को प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए ये नीति निर्धारित की गई थी। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो ये भी सही है, यानी जनता का विश्वास जीतने के लिए उन्हों उन्होंने बिना किसी निष्पक्षता के साथ न्याय किया, यहाँ तक कि देश के सबसे बड़े कुलीनों को भी नहीं बख्शा गया। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन गलत है। बलबन नई विजय के लिए नहीं गया। बंगाल में एक को छोड़कर जो है अगर बात करें तुगरिक अपने तुगलिक प्रकरण, बलबन के दास और बंगाल के राज्यपाल ने उसके खिलाफ विद्रोह किया था। तो कुल मिलाकर जो है बलबन अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए दिल्ली के बाहर जो है विजय प्राप्त की, ये बात गलत है, यानी वो कभी नहीं गया था। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें एक और दो सही है। तो दोस्तों इस प्रकार हमारा 80 क्वेश्चन का टारगेट पूरा हुआ। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और फुल लेंथ की टेस्ट सीरीज चालू हो गई है। डेली तीन बजे टेस्ट होती है, आप जाकर देख सकते हैं। Thanks for watching. अगर आपको टेस्ट पसंद आया चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं ताकि तीन बजे एग्जैक्टली आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और जब तक एग्ज़ाम हो नहीं जाता तब तक डेली आपको टेस्ट मिलेगा।